Hello everyone, welcome to Unacademy. मेरा नाम है Gaurav Joshi और आज मैं आपके साथ एक सिंपल सा ट्रिक शेयर करने वाला हूँ रिगार्डिंग द यूनिट्स। देखिए, यूनिट्स वो चीज़ें होती हैं जिससे कि हम चीज़ों को मेजर करते हैं। तो कोई भी आपके पास फिजिकल क्वांटिटी है जैसे लेंथ, वॉल्यूम, डेंसिटी, इन सबको मेजर करने के लिए हमें चाहिए यूनिट्स। यूनिट्स जो होते हैं वो अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे सी जी एस यूनिट जिसमें कि हम लेंथ को सेंटीमीटर में, मास को ग्राम्स में और टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं। एफ पी एस ये वो यूनिट होता है जिसमें कि हम लेंथ को फुट में, मास को पाउंड में और टाइम को सेकंड में। और एम के एस जिसे हम मैट्रिक सिस्टम भी बोलते हैं, जिसमें हम लेंथ को मीटर में, मास को किलोग्राम में और टाइम को सेकंड में मेजर करते हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के यूनिट्स होते हैं। इन यूनिट्स में हम अलग अलग तरीके का सिस्टम यूज़ करते हैं जिसके तहत हम कोई भी चीज़, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर पाते हैं। जैसे कि ये एक स्केल है जिससे मैं एक फ़ोन को मेजर कर रहा हूँ, तो मुझे पता चलता है कि ये जो फ़ोन है इसका साइज़ कितना है, टेन सेंटीमीटर। यूनिट्स को समझने के लिए, एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए पहली बात आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कुछ प्रीफिक्सेस को समझना पड़ेगा और उनको बाय हार्ट करना पड़ेगा। जैसे बड़े-बड़े जो प्रीफिक्सेस होते हैं, जैसे मेरे पास एक बहुत बड़ा वैल्यू है टेन थाउजेंड ग्राम्स, ऐसे मेरे पास टेन थाउजेंड ग्राम्स का वैल्यू है। अब ये टेन थाउजेंड ग्राम लिखने की जगह मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ ten into ten raise to three grams, correct. अगर मैं इसको ऐसा लिख दूँ तो ये टेन रेज टू थ्री का मतलब होता है किलो, तो और मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ टेन टेन किलोग्राम। तो मैंने क्या किया, मैंने जो बड़े वैल्यूज़ होते हैं ना उनको एक फिक्स नंबर या फिर एक फिक्स लेटर एसोसिएट कर दिया। जैसे कि अगर मेरे पास टेन है, मेरी वैल्यू अगर टेन है तो मैं उसको प्रीफिक्स, उसको नाम दे दूंगा डेका। तो कभी भी अगर टेन लिखा हो तो उसकी जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, टेन की जगह पे मैं डी ए, डेका लिख सकता हूँ। तो अगर मेरे पास टेन मीटर्स का वैल्यू है तो मैं इसको और क्या लिख सकता हूँ, I can call it as one decametre, I can call it as one decametre. अब ऐसे आपको क्वेश्चंस आते हैं जिनमें कि आपको एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करना होता है। जैसे हम बचपन से सीखते आए हैं कि वन किलोग्राम होता है थाउजेंड ग्राम्स, करेक्ट, और वन ग्राम होता है वन अपॉन थाउजेंड किलोग्राम। ये हमने किलोग्राम और ग्राम का कन्वर्जन बचपन से सीखा है, बट हम आज भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे मैं किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करूं और ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करूं। क्या मुझे थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है या मुझे थाउजेंड से डिवाइड करना है। ये चीज़ हमेशा हमें कंफ्यूज कर देती है, हम नहीं समझ पाते हैं और कई बार हम इसमें मिस्टेक कर देते हैं जिससे हमारे न्यूमेरिकल्स में आंसर गलत आते हैं और मार्क्स चला जाता है। आज मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताऊंगा जिसमें कि आप ये सब चीज़ें मिस्टेक नहीं करेंगे। जैसे मैं आपको एक वैल्यू दे देता हूँ वन किलोग्राम, और मैं बोलता हूँ आपको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, ग्राम में। देखिए, आपको अगर किलोग्राम में ग्राम, किलोग्राम को अगर ग्राम में कन्वर्ट करना है मतलब आपको किलो को हटा देना है। किलो को हटाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वन किलोग्राम को किलो से डिवाइड करना पड़ेगा, करेक्ट। तो किलो किलो कैंसिल हो जाएगा, बट मुझे पता है अगर हम डिवाइड करते हैं तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, तो मुझे इंटू के जी भी करना पड़ेगा। अब किलो और किलो कैंसिल हो गया तो मेरे पास कितना वैल्यू बचा, वन ग्राम का वैल्यू बचा, और किलो का यूनिट दैट इज वो प्रीफिक्स के हिसाब से मुझे वैल्यू पता होना चाहिए। किलो का वैल्यू होता है टेन रेज टू थ्री, तो आंसर आ जाएगा टेन रेज टू थ्री ग्राम्स।
क्योंकि वन का वैल्यू तो कुछ होता नहीं है, मल्टीप्लाई वन किया तो वही रहने वाला है। Kilo into gram will give you ten raise to three grams. तो आपने क्या किया, अगर आपको याद नहीं रहता है कि डिवाइड करना है या मल्टीप्लाई करना है, आपको अगर केजी से ग्राम में कन्वर्ट करना है तो आपको डिवाइड करना है या मल्टीप्लाई करना है, तो आप क्या करो, दोनों कर दो। जब आप दोनों कर दोगे तो आपको समझ में आ जाएगा करना क्या है। नहीं समझे? चलो एक और एग्जाम्पल लेके मैं समझाता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास है वन ग्राम और आपको बोला जाए कि कन्वर्ट करो इसको किलोग्राम में। अब आप सोचोगे सर डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, थोड़ा दिमाग लगाओगे, टाइम लगाओगे, उससे अच्छा मैं बोलता हूँ दोनों कर दो। क्या करो, किलो से मल्टीप्लाई कर दो और किलो से डिवाइड कर दो। देखो जब किलो से मल्टीप्लाई करोगे तो केजी बन गया, करेक्ट, तो केजी तो आपका यूनिट हो गया। नीचे जो किलो है उसका वैल्यू डाल दो, कितना हो जाएगा, केजी अपॉन थाउजेंड, क्योंकि हमें पता है किलो का वैल्यू कितना होता है थाउजेंड, मतलब आपका वैल्यू कितना आया वन ग्राम, वन ग्राम का वैल्यू कितना आया KG upon thousand, that is how much, ten raise to minus three K G. So how much is one gram? One gram आपने किस में कन्वर्ट किया, केजी में। कैसे? मल्टीप्लाई डिवाइड किया किलो से, ऊपर का के जी से मल्टीप्लाई होकर के जी बन गया, नीचे का बन गया thousand, ten raise to minus three kilogram. For example अगर आपके पास एक वैल्यू है वन नैनोमीटर, आपको इसको कन्वर्ट करना है मीटर में, तो आप कैसे करोगे? अगर आपको नैनो से मीटर में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करो, नैनो को आपको हटाना है, दोनों को मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो नैनो से, तो one nanometre into nano divided by nano. अब यहाँ से आपको नैनोमीटर में से आपको नैनो हटाना है, तो ये नैनो और ये नैनो को कैंसिल कर दो, तो बचेगा क्या आपके पास, मीटर। अब ये वाला जो एन है आपको मीटर चाहिए ना, तो आपको ये वाले एन का तो वैल्यू डालना पड़ेगा, तो ये वाले एन का वैल्यू डाल दो। नैनो का वैल्यू कितना होता है, ten raise to minus nine और मीटर, आपको आंसर आ गया वन नैनोमीटर इक्वल्स टू कितना, ten raise to minus nine metre. मतलब आपको क्या करना है, दोनों को मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना है, जो भी वैल्यू है उसको दोनों मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों कर दो। अगर आपको नैनो चाहिए तो नैनो को रखो, नहीं चाहिए तो उसको कैंसिल करवा दो और दूसरे नैनो का वैल्यू डाल दो। चलो एक और यूनिट, एक और क्वेश्चन करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको दिया हुआ है वन पिकोमीटर और आपको बताना है कि ये कितना मीटर होगा। अब आपको पिको नहीं चाहिए, मतलब आपको इस यूनिट में से पिको को हटा देना ना मीटर में कन्वर्ट करने के लिए, तो आप क्या करो, पिको से डिवाइड कर दो और पिको से मल्टीप्लाई भी कर दो पिको से। अब जो डिवाइजन में है वो तो कैंसिल कर देगा, ये जो पीको बचा इसका वैल्यू डाल दो तो आ जाएगा कितना, ten raise to minus twelve into metre, मतलब one picometre equals to ten raise to minus twelve metre. अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि पिकोमीटर से मीटर में जाते हैं तो डिवाइड होता है कि मल्टीप्लाई होता है, आप हमेशा सही आंसर लेके आ पाओगे। ऐसे अगर आपको दूसरे यूनिट्स मिल जाए, जैसे कि आ, मास का यूनिट, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलूँ वन मेगाग्राम, वन मेगाग्राम, आपको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, ग्राम में, आपको ग्राम में कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करो, मेगा को डिवाइड करवा दो, क्यों मेगा डिवाइड हो गया तो मेगा मेगा कैंसिल हो जाएगा, तो आपने जब मेगा से डिवाइड करवा दिया तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, वन मेगा है divided by mega into mega, आपने क्या किया, मेगा और मेगा को कैंसिल करवा दिया, क्या बचा, सिर्फ ग्राम बचा। अब इस ग्राम का वैल्यू के लिए आपको ये मेगा का वैल्यू डालना पड़ेगा, अगर आपको ग्राम में आंसर चाहिए तो मेगा का वैल्यू डालना पड़ेगा। मेगा का वैल्यू होता है ten raise to six grams.
आई होप ये चीज़ समझ में आई सबको। ये एक सिंपल सा ट्रिक था जिसमें से आप एक कोई भी एक यूनिट, छोटा बड़ा कैसा भी यूनिट हो, आप उसको मीटर में या ऐसा यूनिट में आप इजीली कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि एक बार ऐसा यूनिट में आपका आंसर आ गया तो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बहुत आसान हो जाती है, क्योंकि आप जो भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम करते हैं वो ऐसा यूनिट पे लेके करते हैं। तो अब ऐसे ही कुछ यूनिट्स वॉल्यूम के भी होते हैं। जैसे वॉल्यूम का एक यूनिट होता है बहुत फेमस, जो कि है लीटर। लीटर का मतलब होता है decimetre cube. Litre is nothing but decimetre cube. लेकिन जो ऐसा यूनिट होता है वो ऐसा यूनिट होता है मीटर क्यूब। अब आपको अगर कभी पूछ लिया जाए कि आपको डेसीमीटर क्यूब को अगर मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, अब लीटर ऐसा यूनिट नहीं है, बट स्टिल हम जनरली नॉर्मल लैंग्वेज में या जब भी हम यूज़ करते हैं तो हम लीटर में, दैट इज डेसीमीटर क्यूब में मेजर करते हैं। तो अगर आपको न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में मीटर में मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना पड़े तो आप कैसे करोगे? आपको बस क्या करना है, कुछ नहीं करना। जैसे आपको वैल्यू दी हुई है फिफ्टी डेसीमीटर क्यूब और आपको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, मीटर क्यूब में। तो क्या करना है, बस डेसी का वैल्यू डाल दो। डेसी का वैल्यू होता है ten raise to minus one, तो डेसी की जगह पे हमने डाल दिया ten raise to minus one, metre cube था तो टोटल क्यूब हो जाएगा। यस, डेसी मीटर क्यूब है ना, तो डेसी का वैल्यू डालो, मीटर और क्यूब, टोटल का क्यूब निकाल दो। अब इसका क्या आ जाएगा answer, fifty into ten raise to minus one, उसका क्यूब कितना हो जाएगा ten raise to minus three, और ये मीटर क्यूब का हो जाएगा मीटर क्यूब। आंसर क्या आएगा? आंसर आएगा fifty decimetre cube is equal to fifty into ten raise to minus three metre cube. जैसे कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, आपके पास दिया हुआ है मान लो टेन मीटर क्यूब और आपको इसको कन्वर्ट करना है किसमें, डेसीमीटर क्यूब में। देखिए मीटर के पास में डेसी नहीं है तो आपको डेसी से मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों करना पड़ेगा। तो आप क्या करो, ten deci metre cube divided by deci, सिर्फ डेसी। अब देखिए अगर आपको मीटर क्यूब के साथ में डेसी चाहिए तो आपको डेसी का भी क्यूब लेना पड़ेगा, तभी तो वो डेसी मीटर होल क्यूब हो जाएगा। तो नीचे भी आपको क्यूब से मल्टीप्लाई करना, डिवाइड करना पड़ेगा। अब आंसर क्या आएगा, ten into decimetre cube, decimetre the whole cube इसका मतलब, एंड डिवाइडेड बाय डेसी का क्यूब। ये डेसी कितना वैल्यू होता है, डेसी का वैल्यू होता है ten raise to minus one. Ten raise to minus one का क्यूब कितना हो जाएगा, ten raise to minus three. तो क्या आ जाएगा, टेन इंटू टेन के साथ में डेसीमीटर क्यूब है divided by ten raise to minus three का क्यूब होता है, ten raise to minus one का क्यूब होता है ten raise to minus three. ये ten raise to minus three जब ऊपर आएगा तो बन जाएगा क्या, ten into ten raise to three decimetre cube. तो अगर आपके पास टेन मीटर क्यूब था तो आपने क्या किया, आपको मीटर क्यूब के साथ में डेसीमीटर क्यूब चाहिए, मतलब मीटर क्यूब के साथ में डेसी चाहिए, तो आपको डेसी क्यूब से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी तो डेसीमीटर क्यूब, डेसी क्यूब और डेसीमीटर क्यूब मिला के डेसीमीटर क्यूब हो जाएगा। नीचे डेसी क्यूब था, डेसी का मतलब होता है ten raise to minus one, उसका होल क्यूब हो जाएगा ten raise to minus three. Answer आ जाएगा आपका ten into ten raise to three decimetre cube. अब इसको अगर आप सॉल्व करें तो आपका आंसर आता है ten raise to four decimetre cube. So ten metre cube equals to ten raise to four decimetre cube. एक और सम लेते हैं, जैसे आपको अगर वैल्यू दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर क्यूब और आपको इसको कन्वर्ट करना है मीटर क्यूब में, आपको पता है सेंटी का वैल्यू कितना होता है? सेंटी का वैल्यू होता है ten raise to minus two. तो टेन सेंटी का वैल्यू डाल दो ten raise to minus two metre the whole cube. अब सॉल्व करो इसको, क्या हो जाएगा? माइनस टू का क्यूब हो जाएगा ten into ten raise to minus six metre cube. ये आ गया आपका आंसर इन मीटर क्यूब। अगर आपको उल्टा दिया हुआ कोई क्वेश्चन जिसमें कि आपको मीटर क्यूब का वैल्यू दिया हुआ है, जैसे आपको दिया हुआ है फिफ्टी मीटर क्यूब और आपसे कहा है कन्वर्ट करो इसको सेंटीमीटर क्यूब में, तो आप कैसे करोगे? आपके पास देखो मीटर क्यूब है, आपको क्या चाहिए? सेंटी क्यूब चाहिए, तो सेंटी क्यूब और मीटर क्यूब मिला के सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। तो आपने क्या करना है, फिफ्टी सेंटी क्यूब से मल्टीप्लाई कर दो, सेंटी क्यूब से मल्टीप्लाई कर दो, और मीटर क्यूब तो है ही, मल्टीप्लाई किया तो डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो सेंटी क्यूब से डिवाइड भी कर दिया। अब देखो ये दोनों मिला के क्या हो जाएंगे, सेंटीमीटर क्यूब, मतलब आपको आपका यूनिट मिल गया। वैल्यू के लिए आपको क्या करना है, आपको centi divided by fifty divided by centi cube, वो कितना होता है फिफ्टी, सेंटी का वैल्यू कितना होता है, सेंटी का वैल्यू हमें पता है ten raise to minus two होता है, द होल क्यूब कितना हो जाएगा ten raise to minus six, तो fifty upon ten raise to minus six centimetre cube, ये आपका आंसर होगा। इसको आप अगर और अच्छे से लिखें तो fifty metre cube equals to fifty into ten raise to six centimetre cube. I hope आपको ये चीज़ समझ में आई कैसे आपने कन्वर्जन किया। यहाँ पर आपने याद नहीं रखा कि मुझे डिवाइड करना है कि मुझे मल्टीप्लाई करना है, आपने मैथ्स की तरह इसको सॉल्व किया और आपका यूनिट एकदम करेक्ट आया। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई, आपको हेल्प होगी। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye everyone.